सच्चाई बात बताऊं, सच्चाई बात तो यह है कि जब मैं class 10th में था ना, तो मैं इसे रटता था भाई, रट कर एग्ज़ाम मैंने पास किया है। लेकिन आज ऐसा स्थिति है कि इसे मैं रट नहीं रहा हूँ, डायरेक्ट इसे बना रहा हूँ। गाइज सवाल बहुत टेढ़ी मेढ़ी से लिखा हुआ रहता है, लेकिन आपको डरना नहीं है। अभाज्य गुणनखंड इसको निकालना है। तो गाइज यहाँ पर 140 को निकालेंगे, इसके बाद आपको खुद करना आ जाएगा। तो चलिए निकालते हैं, एक एक चीज़ को आप ध्यान से सुनिएगा। तो पटाख से लिखते हैं हम 140। गाइज 140 आप लिखिए और इसे गुणनखंड निकालना है। तो गुणनखंड निकालने के लिए सबसे पहले हम छोटा चीज़ से लगाते हैं, यानी 2 से स्टार्ट करते हैं। तो 2 से स्टार्ट करते हैं तो 2 से इसमें सबसे पहले भाग लगाएंगे, तो 2 से लगाएंगे तो 70 हो जाएगा। अब भी, भी हम 2 से लगा सकते हैं क्योंकि 2 से ये कट सकता है। तो 2 से लगाएंगे तो भाई साहब 35 हो जाएगा। अब यहाँ पर 2 से आगे अब नहीं लग सकता है इसमें भाग, तो अब हम क्या करेंगे, 3 से लगाएंगे, 3 से नहीं लगेगा तो 4 से लगाएंगे, तो 3 से इसमें नहीं लगेगा ना 4 से लगेगा, डायरेक्ट 5 से लगेगा। तो पाँच सत्ते पैंतीस। अब यह जो है बन गया। अब आपको क्या करना है, यहाँ पर ध्यान दीजिए, अब आपको लिख देना है भाई साहब 140 बराबर, यहाँ पर जितने भी चीज़ें आपको दिख रहे हैं ना, ये सबको आप लिख दीजिए। तो क्या क्या दिख रहे हैं देखिए, यहाँ पर आपको दिख रहे हैं, और साइज में छोटा करता हूँ, देखने का प्रयास कीजिए। क्या है, 2 है, 2 है, 5 है, इसके बाद 7 है। तो भाई साहब ये आपका आंसर हो गया। अगर आप इसे और भी शॉर्ट करना चाहते हैं तो आप इस तरह से डबल है, यानी डबल है तो आप इसको इस तरह से लिख सकते हैं, 2 के पावर 2 कर सकते हैं। अगर यहाँ पर 3 रहता, मतलब एक और 2 रहता, यहाँ पर एक और 2 रहता, तो आप 2 की पावर 3 कर सकते हैं। ओके, तो गाइज यहाँ पर 2 कितना है, 2 है, तो अब इस पर हम पावर दे देंगे 2, ठीक है, गुना कर देंगे, 5 कर देंगे और 7 कर देंगे। तो गाइज यहाँ पर ये आपका आंसर हो गया। तो गाइज इस तरह से आप बना सकते हैं, डरना नहीं है भाई, बस इसको क्या करना है कि अभाज्य गुणनखंड निकालना है, ठीक है। तो एक और सवाल है जिसे मैं हल करने का प्रयास कर रहा हूं। तो गाइज यहाँ पर 156 को हल करते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं 156 लिखा चुका है। अब इसे आप क्या कीजिए, सबसे पहले 2 से लगाइए। तो 2 से लगाएंगे तो 2 सत्ते चौदह और 2 अठे सोलह, खत्म, कट जाएगा। अभी भी 2 से लगेगा तो 2 तिया हो जाएगा 6, अब यहाँ पर बच, यहाँ पर हो जाएगा कितना, 18, तो दो नवा अठारह। अब भाई साहब 2 से नहीं लगेगा क्योंकि आपको भी पता है कि इसके अंत में 0 दो चार छः आठ ज़ीरो दो चार छः आठ रहेंगे तो दो से कटते हैं, तो यहाँ पर नहीं है इकाई अंक में, इसलिए दो से नहीं काटेंगे। अब इसे हम तीन से काटेंगे, तीन से नहीं काटेंगे तो चार से काटेंगे। तो तीन से लगाएंगे तो यहाँ पर ये तीन से कट जाएगा, तो तेरह तिया उनचालीस हो जाएगा, बच जाएगा तेरह। तो तेरह से आप लगाना चाहते हैं तो लगा दीजिए, अन्यथा ऐसे भी छोड़ सकते हैं। तो अब आप इसे क्या कर सकते हैं, इस तरह से लिखकर आप एग्जाम में आ सकते हैं। एक सौ छप्पन लिखिए और इस तरह से कीजिए, और बाकी जो यहाँ पर हैं इन सभी को आसानी से लिख दीजिए। तो दो हो गया, दो, इसके बाद आप लिख सकते हैं तीन, इसके बाद आप लिख सकते हैं तेरह। तो भाई साहब ये आपका आंसर हो गया। तो गाइज यहाँ पर इसे और भी शॉर्ट कर सकते हैं, क्योंकि मैंने अभी भी बता दिया है दो गो है तो हम इसे दो के पावर दो कर सकते हैं। इसके बाद तीन हो जाएगा और तेरह हो जाएगा। तो गाइज इस तरह से आप बना सकते हैं। आशा करता हूँ कि मैं जो भी आपको बताया हूँ वो आपको आसानी से समझ में आ गया होगा। तो गाइज वीडियो कैसा लगा चैट सेक्शन में लिखना ना भूलिएगा। मिलता है अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।